नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं Sports Hour. वर्ल्ड कप के बीच एक बहुत बड़ी खबर New Zealand cricket से आ रही है। जी हां, New Zealand के कप्तान Kane williamson world cup से बाहर हो सकते हैं। जी हां, ये इस वक्त की बहुत बड़ी खबर है New Zealand cricket के लिए और न्यूजीलैंड टीम के लिए बहुत ही बुरी खबर है। जिस तरीके से धमाकेदार प्रदर्शन इस वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड की टीम ने किया है, लेकिन इस धमाकेदार प्रदर्शन के बाद अब न्यूजीलैंड टीम के कप्तान Kane williamson injured हो गए हैं। जिस तरीके से कल बांग्लादेश के खिलाफ न्यूजीलैंड की टीम ने आठ विकेट की शानदार जीत दर्ज की, लेकिन इस मैच में हम सब ने देखा कि किस तरीके से अठहत्तर रन बनाने के बाद Kane williamson injured हो जाते हैं, उनके अंगूठे में चोट लगती है और वो अठहत्तर रन के स्कोर पर रिटायर्ड होकर ग्राउंड से बाहर जाते हुए हमें दिखते हैं। तभी लोग यह समझ जाते हैं कि New Zealand cricket के लिए, न्यूजीलैंड टीम के लिए इस वर्ल्ड कप में ये वाकई शुभ संकेत नहीं है। इसके बाद जब आज उनका फ्रैक्चर रिपोर्ट सामने आता है, उनका X-Ray रिपोर्ट सामने आता है, तो उस X-Ray रिपोर्ट में अब से जो कुछ ही देर पहले जब X-Ray रिपोर्ट उनका सामने आया है तो उस X-Ray रिपोर्ट में उन्हें थंब इंजरी बताया गया, उनका थंब फ्रैक्चर हो गया है। जी हाँ, Kane williamson का जो अंगूठा है वो चोट की वजह से अब फ्रैक्चर हो गया है। तो इस तरीके से फ्रैक्चर्ड अंगूठे के साथ, फ्रैक्चर्ड थंब के साथ Kane williamson बहुत ही शायद नामुमकिन हो गया। जी हाँ, आप, आप भी समझ रहे होंगे कि किस तरीके से एक फ्रैक्चर्ड थंब के साथ कोई प्लेयर कैसे बैटिंग कर सकता है। तो इसलिए अब Kane williamson इस वर्ल्ड कप से बाहर हो सकते हैं, इसकी बस आधिकारिक घोषणा होना बाकी है। तो अब तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, लेकिन संभावनाएं यही हो गई है कि फ्रैक्चर्ड थंब के साथ अब Kane williamson world cup 2023 का हिस्सा नहीं होंगे, वर्ल्ड कप से Kane williamson बाहर हो जाएंगे। ये New Zealand cricket के लिए बहुत बड़ी बुरी खबर है। तो अब जो है, अब क्या New Zealand cricket का होगा? Kane williamson के जगह रिप्लेसमेंट के तौर पे कौन से वो खिलाड़ी होंगे? हमारे सामने आप स्क्रीन पे देख सकते हैं किस तरीके से कल मैच के दौरान जब williamson अठहत्तर रन के स्कोर पे थे तो उन्हें अंगूठे में चोट लग गई थी। उसके बाद ग्राउंड छोड़कर वो बाहर चले गए। उनकी X-Ray रिपोर्ट आज आई है जिसमें उनका थंब फ्रैक्चर्ड पाया गया। लेकिन इसके अलावा अब जो खबर सामने आ रही है कि Kane williamson की जगह रिप्लेसमेंट के तौर पर टॉम ब्लंडेल को टीम में वापस बुला लिया गया है। तो न्यूजीलैंड से टॉम ब्लंडेल भारत आ रहे हैं और ये टॉम ब्लंडेल की तस्वीर आप देख सकते हैं। हम आपको टॉम ब्लंडेल की वो स्टैट भी दिखाते हैं कि टॉम ब्लंडेल ने अब तक कितने मैच खेले हैं और क्या कुछ किया है। तो टॉम ब्लंडेल की ये आप स्टेट देख सक, स्टैट देख सकते हैं किस तरीके से राइट हैंड बैट्समैन है न्यूजीलैंड के टॉम ब्लंडेल, जो Kane williamson की जगह पे अब टीम में वापस आए हैं। इन्हें बुलाया गया है वर्ल्ड कप में भारत दौरे पर कि आप वर्ल्ड कप में आइए, केन अब हिस्सा हमारे नहीं है। तो टॉम ब्लंडेल ने नौ ओडीआई मैच खेला है जिसमें जिसमें से दो सैंतीस रन टॉम ब्लेंडल के नाम मौजूद है। इनका हाईएस्ट स्कोर अड़सठ है और दो फिफ्टी टॉम ब्लंडेल ने ओडीआई में लगाए हैं। तो टॉम ब्लेंडल अब जो है kane williamson के रिप्लेसमेंट होंगे। वहीं इन्होंने अब तक 26 टेस्ट और 60 टी ट्वेंटी मैच भी खेला है टॉम ब्लेंडल ने, तो काफ़ी टेस्ट में एक्सपीरियंस है, चार शतक भी टेस्ट में है। लेकिन ये ओडीआई वर्ल्ड कप है तो ओडीआई में दो शतक और 33 का एवरेज नौ मैचों में 33 वर्षीय टॉम ब्लेंडल के नाम दर्ज है। तो न्यूजीलैंड cricket के लिए बहुत ही बड़ा झटका है, न्यूजीलैंड दर्शकों के लिए, न्यूजीलैंड के सपोर्टर्स के लिए बहुत बड़ा झटका है कि उनकी टीम इस तरीके से शानदार परफॉर्मेंस इस वर्ल्ड कप में कर रही है और इस बीच kane williamson एक बार फिर से इंजर्ड हो जाते हैं। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सबने देखा होगा किस तरीके से छह महीने पहले आईपीएल में kane williamson जब उनके पैर में आ, लेग फ्रैक्चर हो गया था और उस पैर में फ्रैक्चर की वजह से kane williamson बीच आईपीएल से वापस इन्हें अपने घर जाना पड़ा, इलाज करवाए। उसके बाद छः महीने cricket से williamson दूर रहे। उसके बाद जब छः महीने बाद वर्ल्ड कप में williamson की वापसी हुई तो हम सबने देखा किस तरीके से वो वार्म अप मैच खेलते हैं, लेकिन उसके बाद पहला मैच kane williamson मिस करते हैं और कल दूसरा ही मैच kane williamson खेल रहे थे। तो दूसरे मैच में ही अब जो है इस बार थंब फ्रैक्चर हो गया है। तो कहीं ना कहीं लक williamson का न्यूजीलैंड टीम का साथ देती हुई नहीं दिख रही है। काफ़ी अनलकी माने जाएंगे kane williamson, जिस तरीके से उनकी X-Ray रिपोर्ट आपसे कुछ ही देर पहले आई है और उसमें उनका थंब फ्रैक्चर्ड पाया गया है। तो न्यूजीलैंड cricket के लिए इससे बुरी खबर कुछ हो नहीं सकती। आपकी टीम इतनी बेहतर शानदार परफॉर्मेंस इस वर्ल्ड कप में कर रही हो और आपका कैप्टन ही बाहर हो जाए। तो बहरहाल इस खबर में यही था कि टॉम ब्लेंडल की kane williamson की जगह पे वापसी हो रही है, बस आधिकारिक घोषणा होना बाकी है। kane williamson इस वर्ल्ड कप से बाहर होने वाले हैं। तो इस खबर में फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।